नमस्कार साथियों, यूनिवर्सिटी एग्जामों पर काफ़ी बड़ा फैसला। जी हाँ दोस्तों, जितने भी हमारे छात्र BA कर रहे हैं, B.SC कर रहे हैं, B.Com कर रहे हैं, उनके लिए काफ़ी बड़ी खुशखबरी। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर के छात्रों के लिए यूनिवर्सिटी ने जारी कर दिया है काफ़ी बड़ा अपडेट। जी हाँ दोस्तों, तीन बड़े फैसले इस बार जितने भी छात्र हैं उनकी परीक्षाओं पर तीन बड़े बदलाव किए जाने वाले हैं। जितने भी छात्र हमारे B A, B S C, B Com, M M S C, M Com के इस वीडियो को देख रहे हैं, अंत तक जरूर देखें। आप सभी के लिए आज की वीडियो कॉलेज की परीक्षाओं के छात्रों के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि आगे भी आपको कॉलेज की परीक्षाओं से संबंधित सूचनाएं सबसे पहले बिल्कुल सटीक पहुंचाई जाती रहें। जी हाँ दोस्तों, जितने भी हमारे छात्र हैं BA कर रहे हैं, B.SC कर रहे हैं, B.Com कर रहे हैं, आपको बता दें BA, BSc, B.Com, MMSc, M.Com की परीक्षाएं कई सारे कॉलेजों में शुरू हो चुकी हैं। वहीं आज काफ़ी बड़ा फैसला आ रहा है। आपको बता दें BA, B.SC, B.Com के जितने भी छात्रों के एग्ज़ाम अभी तक नहीं शुरू हुए हैं, सभी छात्रों के एग्ज़ाम अब 20 जनवरी 2024 तक की किसी भी हालत में पूरे करवाए जाने हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें 2024 में होने हैं चुनाव, जिसके कारण जितने भी हमारे छात्र BA कर रहे हैं, B.SC कर रहे हैं, B.Com कर रहे हैं, MMSc, M.Com first year, second year, third year के छात्रों के लिए काफ़ी बड़ा फैसला आ चुका है। वहीं बात कर ले तो इस बार आप सभी का परीक्षा का पैटर्न बदलने वाला है, परीक्षा का मोड बदलने वाला है। साथ ही साथ परीक्षा यहाँ पे आप लोगों के अब एमसीक्यू टाइप में होगी। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी समय से ये फैसला रुका पड़ा था और यहाँ पे आपके जो एग्ज़ाम तीन तीन घंटे के होते थे, अब उनकी भी समय सीमा कम कर दी जाएगी। काफ़ी बड़ी अपडेट। वहीं आपको बता दें कई यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएँ चल रही हैं और उन परीक्षाओं में कई छात्र जो है कई गलत चीज़ें कर रहे हैं, पेपर में अपशब्द लिख रहे हैं और ऐसे छात्रों को अब जीरो अंक देने, साथ ही साथ पाँच सौ रुपये का जुर्माना लगाने का भी काफ़ी बड़ा फैसला अब किया गया है। जितने भी छात्र हैं जो ऐसे काम कर रहे हैं तो उनके लिए काफ़ी बड़ा अपडेट सामने निकल के आ चुका है। अब उन छात्रों को अब परीक्षा में जीरो अंक भी मिलेगा, साथ ही साथ पाँच सौ रुपये का जुर्माना भी देखने को मिलेगा। और विश्वविद्यालय ने अभी तक की छः छात्रों की सुनवाई रखी है और छात्रों ने अपनी गलती मानते हुए लिखित रूप में विश्वविद्यालय से माफ़ी भी मांगी है। इसके साथ ही साथ आपको बता दें जितने भी हमारे छात्र हैं B A, B S C, B Com, M M S C, M Com के सभी छात्रों की परीक्षाएं अब आगे आने वाले 20 तारीख यानी कि 20 जनवरी 2024 तक की इसके पहले पहले पूरी करा ली जाएंगी। वहीं आपको बता दें BA में इस समय आप लोगों को जो समय सीमा था वो आपका तीन आवर्स का था, लेकिन अब समय सीमा दो घंटे का कर दिया गया है और आगे आने वाली परीक्षाओं में आगे के आगे आने वाली परीक्षाओं में आपका पेपर एक घंटे का भी अब कराया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन की संख्या पेपर में बढ़ने के कारण पेपर की टाइमिंग में कमी आ रही है। वहीं बात करें अब पूरा पेपर पूरा का पूरा पेपर एमसीक्यू टाइप में रखने का भी अपडेट आ चुका है। जितने भी हमारे BA कर रहे हैं, B.SC कर रहे हैं, B.Com कर रहे हैं, लगातार यूनिवर्सिटी परीक्षाओं पर कई बड़े फैसले लिए जा रहे हैं और जितने भी हमारे छात्र हैं जो कॉलेज की परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी बड़ा अपडेट सामने निकल के आता हुआ। इस बार कई बड़े बदलाव भी यूनिवर्सिटी एग्जामों में देखने को मिल रहे हैं।
लगातार हमारे छात्र जो है एग्जामों की तैयारी कर रहे हैं और परीक्षा का पैटर्न भी बदलता हुआ नज़र आ रहा है। तो जितने भी हमारे छात्र हैं, आपको बता दें आज की सबसे बड़ी अपडेट आ चुकी है। जितने भी हमारे छात्र हैं जो परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए सबसे बड़ी सूचना, अब आप सभी की परीक्षाओं को ऑनलाइन माध्यम में भी करवाने का एक काफ़ी बड़ा प्रस्ताव रखा जा चुका है। और साथ ही साथ आप सभी लोगों की परीक्षाओं को अब बीस जनवरी से पहले पहले करवाया जाएगा। काफ़ी बड़ी खबर, आगे भी जो अपडेट आएगी आप सभी तक पहुँचाई जाती रहेगी।